लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडियाल लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत दिए युवानेतामित मेडकर के जनम दिन के उसर पर आज नॉइमबई के हनुमान नगर में मेगा जौफ फेर का युजन किया गया पूर्व मंत्री विधायक गनेश नाइक ने इसका उधगाटन करते हुए कहा कि लोगडाउन के कारण आज कल असंखे लोगों की नौकरी छिन गई ऐसे में युवानेतामित मेडकर की यह पहल सैकण युवाओं को रोजी रोटी देने में मददकार बनेगी इस वसर पर पूर्व विधायक संदीप नाइक, पूर्व सांसत संजीव नाइक, वरिष्ट समास्यवी अमरित मेडकर और महापार जवन सुतार समेत कई पदाधिकारी भी मौजूद थे नईमबाई तुर्वे के हनुमान नगर में आयोजित यह मेगा जॉब फेयर आज सैकणों युवाओं और बेरुजगारों को खुसियां दे गया युवानेता अमित मेडकर के जन्म दिन पर अभिनास मेडकर फाउंडेसंद और आयोजित इस जॉब फेयर का उद्गाटन करते हुए पुर्व मंत्री गनेशनाइक ने इसे बेरुजगारों के लिए वरदान बताया जो फेर में पचास से अधिक कंपणी ने अपना स्चाल लगा कर अभेरतियों का सीधा इंटर्वू लिया यहां कई अभेरतियों को खुद लोकनेता गनेशनाइक ने नौकरी का इंटेंट लेटर प्रदान करते हुए बधाई दी गनेशनाइक ने कहा कि लोकडाउन के कारणा आजसंखे लोगों की नौकरी छिन गई है ऐसे में युवानेतामित मेडकर की इस पहल से सैक्णों युवाओं को रोजी रोटी का जर्या मिला है आए सुनाते हैं उन्होंने और क्या कुछ कहा अपंगान साथी निरालाय गोस्टी एकोन डिजयाबल लोकान करता सुद्धा या ठीका ने प्रामारिक पने काम केलेगेले निराश चा गरतेद गेलेले तरुनान आशावादिक कायम ठोन त्यांचा जिवनाला दिशानावनेचा काम जे उन्होंकार स्थेट मेडकरानी अमित अमरुत मेडकरानी जे पुडे-पुडे चालवल तो वारसा अमित मेडकरानी पुडे चालवलेला है आज तरुनान करता रोजगार मेलावा त्याटिकानी अखला या लाइबरी चा उदगाडन केले बविशकाला मदे नवी मुंबई सरवार्थान सरवाना सामोन गे नारी सरवांची स्वपन पुर्म करनारी वावी या करता अमित मेडकरा सार के सवकारी जी प्रेतना करते त्या प्रेतना येश मिलना करता आमी तक्तिन तयांचा पटिमा उभी रानारावत जनते चा सेवे करता जसा चंदनाचा जाड जिज़त रात तशा प्रकारचा त्याचा अईश्य समाजाचा सेवे करता जिज़त र शॉपरनाच्य करन अधियां तयाने जुवर्णों कि अधियां तुल्दल्व कर दो बैरोजगार को मैं थामने कि सब्सक्क्राइड़ कि सब्सक्राइब करें थार्वाजिगी रू सॉप से वह सब्सक्राइब कि ओड़ी। आज मेडकर फैमिली खास करके अमित मेडकर जो अमुरूत मेडकर जी के लड़के हैं और इनका काफी बड़ा योगदान इस परिसर में है उनके परिवार के माध्यम से काफी अच्छे सामाजिक कारिय आज तक हुए है और इस करोना की परिस्तिती में सही में समाज के लिए योग के लिए क्या जरूरी है ऐसे अच्छे उपकरम का उन्होंने आयोजन किया इसके लिए मेडकर परिवार और उनके फांडेशन के माध्यम से काम करना वाले सभी कारे करता हुए इनका मैं अभिनेंदन करता हूँ लिए कारेयर है त्यान्स कारेयर है त्यान्छा सभ्धान पेख्शा मोट वक्त हुए आहे त्यामम माजे मित्र मनून् त्यान्से माजे मेड़त्व तयान locom skirts तैमां पास्षू नाहे काहिए काहिए अचरवापं करता है और निते आपली निए साही आपली निक्षभे अगल आज नौकरिया नहीं मिलने से सक्षित और बेरुज़गार लोग निराश है कई लोग आत्मत्या कर रहे हैं ऐसे युवाओं को एक शत के नीचे जमा कर उन्हें नौकरी दिलाई जा सके इसके लिए इस जौब फ्यर का योजन किया गया था अमित मिटकर ने कमपनियों और युवाओं के अच्छे प्रतिसाथ पर भी खुशी जाहिर करते हुए अपने बीजेपी नेताओं के सयोग और मार्क दर्सन के लिए आभार जताया मैं एक हैंडी के पूँ मैं तुर्बाना कानमनगर मेरेता हूँ मैं पिछले साथार मने से इधर भटक रहुए लेकिन मुझे काम नहीं मिला लेकिन आज आमी जी के आज जनम दिन के तो और के तरफ से एक योजने रखे थे जौब के लिए तो आज मैं इधर आया तो मुझ मैं जास्ता फोकस मेडिकल याचा वरती करतो हूँ मैं त्या अनुशंगा नहीं हैल चेक अप कैम, ब्लड डोनेशन कैम, आय चेक अप कैम यह सर्वा ठेवत असतो पन तुम्हाला सरवन नमाहित है कि गेला दोन वर्शा पसुन जो कोरोना चा आकर संपुर्ण देश बरा मत जागा मते जालेलाई आनि कोरोना मुए लोगडाउन करना ताल होता आनि त्या लोगडाउन मुए सग्या कमपणी सरवोष मार्केट है बंद होते आनि त्या मुळे आनेक लोकाँ ना आपला नोकरी गमावय लगली आनि बेरोज लोका त्याचा मते बेरोजगार जले, झेने करून यही है तुर्पवा सभरता लोक तो अंलते ओर पिमाद और सकती है तो शुने हमस्थ nay रोजगर है बतना का युछा को तो सहुदन ii जला फैज घ्या का यहीविग मैलका ही है WAINT के लिए लाए के लिए लाए